Hello everyone, welcome back to the channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कैलेंडर में एक क्वेश्चन। तो आज की इस वीडियो में हम कोई कोड यूज़ नहीं करेंगे, जैसे हम leap year और नॉर्मल ईयर का करते थे, हम कोई कोड इसमें यूज़ नहीं करेंगे। हम डायरेक्ट कैसे करेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व, वो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। वैसे तो इसकी चार वीडियोस ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं, आज है ये इसकी फिफ्थ क्लास, ठीक है। तो आपको आज की इस वीडियो में मैं आज ही की डेट ले रही हूँ, जिस दिन मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, पता नहीं मैं कब तक इस वीडियो को अपलोड करूँगी। तो आज है सेवनटीन्थ जुलाई 2024, ठीक है। इसका हमें डे फाइंड करना है कि इस तारीख को कौन सा दिन है। ऐसे क्वेश्चन हमें एग्जाम्स में नॉर्मली देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या चीज़ देखनी पड़ेगी कि इसमें सेंचुरी के अकॉर्डिंग, जैसे हमें यहाँ पे कंप्लीटेड ईयर्स लेने हैं तो कितने कंप्लीट ईयर्स हुए, 23 कंप्लीट ईयर्स हैं, ठीक है। जो 24 है वो सेवनटीन्थ जुलाई के बारे में पूछा है, वो कंप्लीट नहीं है, वो इनकम्प्लीट है, ठीक है। तो इसमें हमें दो पार्ट्स में इसको डिवाइड करना है। फर्स्ट इसमें क्या चीज़ है, फर्स्ट है यहाँ पे आएगा सेंचुरी और सेकंड यहाँ पे आएंगे ईयर्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या चीज़ है, सेंचुरी में 2000 आएगा, ठीक है। तो मैंने आपको क्या चीज़ बताई थी कि 2000 के लिए ज़ीरो ऑड डेज होते हैं। ये आप जो क्लास नंबर फोर है उसको ज़रूर चेकआउट कर लेना, वहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि अगर 2000 जैसे है यहाँ पे, तो यहाँ पे कितने ऑड डेज आएंगे, ज़ीरो ऑड डे आएगा, ठीक है। और यहाँ पे बाकी कितने बच गए, 23 ईयर्स। 23 को हमें डिवाइड करना है, मीन्स इसमें हमें देखना है लीप ईयर्स कितने हैं और नॉर्मल ईयर कितने हैं। Leap year है, leap year है इसमें फाइव और नॉर्मल कितने हैं, सेवनटीन, ठीक है। जो leap year है, leap year, एक leap year में कितने ऑड डेज होते हैं, ये चीज़ भी मैंने आपको क्लास नंबर फोर में बताई थी और उसके पहले वाली क्लासेस में भी बताई थी कि एक leap year में दो ऑड डेज होते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ ऑड डेज पे ही ध्यान रखना है, तो आप अपने क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। तो जो यहाँ पे नॉर्मल है, नॉर्मल ईयर है, वहाँ पे एक ऑड डे होता है एक साल में। तो जैसे यहाँ पे है, यहाँ पे कितने ऑड डेज हैं, टू ऑड डेज है एक साल में, फाइव ईयर्स है, तो यहाँ पे टोटल कितने हो गए, टेन ऑड डेज हो गए।
ठीक है, और यहाँ पे कितने हैं? यहाँ पे है सेवनटीन। जब हम सेवनटीन को फोर के साथ सॉरी सेवन के साथ हम डिवाइड करते हैं, यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो अगर हम सेवनटीन को सेवन के साथ हम डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आता है फोर्टीन, फोर्टीन से बच जाता है थ्री। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट सेवनटीन और डेज भी लिख सकते हैं, और अगर आप चाह चाहे यहाँ पे कि हम हमारी जो कैलकुलेशन है वो इजी हो और छोटी रहे, है ना, ज़्यादा बड़ी ना हो, तो आप थ्री ऑड डेज भी लिख सकते हैं। अगर आप seven odd days sorry seventeen odd days लिखेंगे तो भी कोई बात नहीं है, तो आपका आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने थ्री लिख दिया। आगे हमें जो अभी हमें क्या करना है, इन वाले ऑड डेज को, इनको और इनको ऐड करना होता है। तो यहाँ पे ज़ीरो है, टेन और थ्री है, थर्टीन ऑड डेज हो गया। ये हमारा स्टेप नंबर वन कंप्लीट हो गया, ठीक है। स्टेप नंबर टू क्या है हमारा, ये चीज़ देख लेते हैं हम। अभी जो हम हमने कंप्लीटेड ईयर्स हमने देख लिए, अभी जो है सेवनटीन जुलाई, सेवनटीन्थ जुलाई जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का जो फर्स्ट ऑफ जैन से लेकर सेवनटीन जुलाई तक का हमें उसकी कैलकुलेशन करनी है। तो इसमें हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हमें पता है कि हमने सेवनटीन्थ जुलाई तक का फाइंड करना है 2024 तक का, ठीक है। सबसे पहले क्या चीज़ क्लियर है कि जो 2024 है ये है leap year, ठीक है, क्योंकि leap year में दो ऑड डेज होते हैं एक साल में। अभी हमें यहाँ पे एक साल के नहीं लिखने, हमें लिखने हैं मंथ वाइज। सबसे पहले जैन मंथ, फेब, मार्च, अप्रैल, ठीक है, इसके बाद है मई, जून और लास्ट में क्या है हमारे पास जुलाई। जो इसमें है जैन मंथ है उसमें टोटल थ्री ऑड डेज होते हैं। ऑड डेज कैसे निकालने हैं ये मैंने पहले वाली वीडियोस में आपको बताया है। आप जो कोड वाली वीडियोस के साथ हमने ऑड डेज की वीडियो की थी वो चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पे है जैन मंथ में थ्री ऑड डेज हैं। फेब मंथ में कितने ऑड डेज होंगे, वैसे तो जब नॉर्मल ईयर होता है तो ज़ीरो ऑड डे होता है, लेकिन जब leap year होता है तो यहाँ पे कितने ऑड डे आएंगे, वन, ठीक है। थर्ड है मार्च, मार्च में थ्री, अप्रैल में कितने होते हैं टू, मई में थ्री, जून में टू और जुलाई में थ्री ऑड डेज आएंगे। जब हमने जैसे यहाँ पे ऊपर सेवनटीन को डिवाइड किया था ना, फोर सेवनटीन को जब हमने सेवन के साथ डिवाइड किया था तो हमारे पास यहाँ पे आ गए थे तीन ऑड डेज, तो यहाँ पे भी हम तीन ही लिखेंगे। इन सभी को अभी हमें काउंट कर देना है।
तो यहाँ पे है सेवनटीन ऑड डेज। सेवनटीन में हमें प्लस क्या करना है, ये वाले जो थर्टीन ऑड डेज हैं, जब हम इनको ऐड करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाता है, थर्टी। थर्टी को अभी हमें क्या करना है, थर्टी को हमें करना है सेवन के साथ डिवाइड। जब हम थर्टी को सेवन के साथ डिवाइड करते हैं, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, हमारे पास क्या आ जाता है, रिमाइंडर जो ऑड डेज हैं ये आ जाते हैं हमारे पास कितने, थ्री। जो ये थ्री ऑड डेज हैं इन्हीं के अकॉर्डिंग हमें आंसर करना है। ज़ीरो पे संडे, वन पे मंडे, टू पे ट्यूसडे और थ्री पे क्या है, वेडनेसडे। वेडनेसडे होगा किसको, सेवनटीन्थ जुलाई two thousand and twenty four को क्या दिन होगा, वेडनेसडे। ठीक है, ये आपका आंसर है। तो अगर आपने पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो अपने बेसिक्स क्लियर करने के लिए वो वाली वीडियोस ज़रूर चेकआउट कर लें, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि आपने इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। तो गाइस अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। तो मिलते हैं हम अपनी ऐसी ही किसी अगली वीडियो के साथ।